इंडिया आज तक आपकी आवाज वर्षिये को गला घोट कर और उसकी गले की चैन कान के जुम के चीन कर जान से मार डाला वही मुम्ताज बेगम की परीजनों का कहना है कि करीब रात में एक बज़े के आसपास घटना हुई है घर का में गेट बंढ होने के बाद भी आरूपि घर में गुसाए परीजनों का कह तो मौक्वे पर पहुंची पुलिस ने बॉडि को अपने कपजे मिले सब्याच कर आई गई मंगल परशांत नहीं हो सका पुलिस से भी जाच करही है और मामला क्या है पुलिस पुलिस पिशांते अध्यांसारी किरी पूलनाज जा घटना हुई यह घटना हुई वह तो अच्छी खासी लेटी सुबा जब हम आये ना मां हमारी मुम्ताज आय तो भती जी गई कहने दादी के बाल बिखरे हुए हैं तो हमने कहें तो आय देखा तो बस उनको हमने दहलाए डुलाए तो गले में उनके निसा अब जाना नहीं थी वस फिर सबको बुला एकटा गी घर में जो त्यकी का तो दो सॉल मिले हैं वह हमारे घर के नहीं है उसमें इसमेल आ रही है मट्टी के तेल की अब यह चाहते हैं कि आप पता लगाई है कैसे हुआ और ताले हमारा जो मैन गेट है उसका ताला बन था उ अब तो बहार रहते हैं यह हमारा घर बगल में दो तीन घर छोड़के भाई यह भावी उपर रहते हमारे और डेडी हमारी यह सो रहते बहार क्या हुआ है आज प्रेम लगर की पुलिया नंबर 9 में एक महिला जिनकी उनकी डिट बॉड़ी घर के अंतर पड़ी हुई है इस सूचने पर पुलिस मौके पर पहुंची है प्रतम दर्श्टिया ऐसा प्रतीत हो रहा है कि मृत का की गला घोट करके हत्या की गई है बॉड़ी को पंचायत नामा भर करके पोश्ट मार्टम के लिए भेजा गया है परीजिनों की तहरीर प्राप्त होने कर अवश्चिक वैदाने की जाएगी डॉग स्कॉर्ट आया था डॉग स्कॉर्ट के द्वारा भी प्रियास किया जा रहा है संदिग्दों को तलासने के इंडिया आज तक टीवी लाइव खबरों के साथ बने रहें लाइक करें शेयर करें कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करें